उत्तर प्रदेश का इतिहास बेहद ही पुराना और रोचक है। भारद्वाज, गौतम, याज्ञवल्क्य, वशिष्ठ, विश्वामित्र और वाल्मीकि जैसे वैदिक काल के कई महान ऋषि इस राज्य में फले फूले। आर्यों के अनेक पवित्र ग्रंथों की रचना भी यहीं हुई थी। भारत के दो महान महाकाव्य रामायण और महाभारत उत्तर प्रदेश से प्रेरित प्रतीत होते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उत्तर प्रदेश दो नए धर्मों, जैन धर्म और बौद्ध धर्म के उदय का साक्षी बनता है। सारनाथ में ही बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया और अपनी व्यवस्था की नींव रखी। ये उत्तर प्रदेश का कुशीनगर था, जहां बुद्ध ने अंतिम सांस ली। उत्तर प्रदेश में कई केंद्र जैसे अयोध्या, प्रयाग, वाराणसी और मथुरा शिक्षा के प्रतिष्ठित केंद्र बन गए। मध्यकाल में उत्तर प्रदेश मुस्लिम शासन के अधीन हो गया और इसने हिंदू और इस्लामी संस्कृतियों के नए संश्लेषण का मार्ग प्रशस्त किया। रामानंद और उनके मुस्लिम शिष्य कबीर, तुलसीदास, सूरदास और कई अन्य बुद्धिजीवियों ने हिंदी और अन्य भाषाओं के विकास में योगदान दिया। ब्रिटिश शासन में भी उत्तर प्रदेश ने अपनी बौद्धिक उत्कृष्टता को बनाए रखा। खैर, इस वीडियो में हम आपको यह बताने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश कैसे पड़ा। दरअसल वैदिक काल में इसे ब्रह्मर्षि देश या मध्य देश के नाम से जाना जाता था। मुगल काल में इस इलाके को क्षेत्र के आधार पर विभाजित किया गया। अंग्रेजों ने आगरा और अवध को एक प्रांत में मिला दिया और इसे आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत कहा। 1935 में नाम को छोटा करके संयुक्त प्रांत कर दिया गया। अंत में आजादी के बाद उत्तर प्रदेश का अस्तित्व 24 जनवरी 1950 में आया, जब भारतीय गवर्नर जनरल ने United Provinces Alteration of Name Order 1950 को मंजूरी दी। इस आदेश के तहत यूनाइटेड प्रोविंसेस का नाम उत्तर प्रदेश कर दिया गया। स्थापना के बाद उत्तर प्रदेश ने विभिन्न परिवर्तनों का सामना किया। उत्तराखंड भी 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग करके स्थापित किया गया था।